Hi friends, welcome to Fatima Papa's kitchen. आज अपन बनाते हैं दो recipes आप लोग के साथ शेयर करती हूँ। दो recipes भी रेगुलर recipes है, मीन्स एक अम्बाड़े की भाजी की चटनी और भिंडी फ्राई। Lekin इसमें डालते सो ingredients different रहता है, टेस्ट different रहता है, थोड़ा सा वैरायटी रहता है। तो आप लोग एक बार इस तरह से भी आप लोग ये recipes ट्राई करके आप लोग को कैसा लगा कि मेरे को कमेंट्स में बता दीजिए। एकदम डिफरेंट रहता है, आप लोग ज़रूर ट्राई कीजिए। इसके लिए फ़र्स्ट अपन अम्बाड़े की भाजी की चटनी बनाते हैं। इसके लिए एक कप पीनट्स मूंगफली लेके अच्छा सा भून लेना है। एक दो बंचेस भाजी ली हूँ मैं यहाँ पे, साफ धो के एक छन्नी में डाल के पूरा पानी निथरे तक वेट कर लीजिए। और दूसरा ये है कि ये थोड़ा सा भुने गए बाद अपन इसमें तिल ऐड करते हैं। तिल बहुत जल्दी भुने जाता है, इसलिए पीनट्स को आधा भून लिए बाद अपन और एक, एक, एक कप मूंगफली लिए थे ना, एक कप तिल लीजिए। ले लेके इसको भी अच्छा सा पूरा अच्छा सौते कर ले, मीन्स ड्राई रोस्ट कर लीजिए। अच्छा सा उसका अरोमा बाहर आना है। अच्छा सा भून लिए बाद इसको ठंडे के लिए, ठंडा करने के लिए साइड में एक प्लेट में डाल दीजिए। डाल दिए बाद देखिए इस तरह से अपन कपड़े से भी निकाल ले सकते हैं प्लेट में। पूरा प्लेट में निकाल दे के अच्छा सा इसी कढ़ाई में स्टव को बंद न मत करीजिए। इसी कढ़ाई में अपन ऐड करते हैं थोड़ा सा वन टेबलस्पून ऑयल। इसमें ज़्यादा ऑयल डालने की ज़रूरी नहीं है। ये फली और तिल को ठंडे होने के लिए साइड में रख देंगे। वन टेबलस्पून ऑयल डाल के अब ये तेल थोड़ा सा गर्म हुए बाद अब अपन इसमें ऐड करते हैं थोड़े से ingredients. वो है कि एक दस से पंद्रह लहसुन के कलियाँ। लहसुन के कलियाँ मस्ट है ये चटनी में, बहुत मज़ेदार बनता है और हेल्थ के लिए भी बहुत अच्छा है। और दूसरा यह है कि इसमें एक आठ रेड चिल्लीस, ग्रीन चिल्ली लेकिन पक गए, पके सो चिल्लीस ये आठ चिल्लीस ले लीजिए। और इसमें ये अपना जो सोर्स स्पिनाच अपन भाजी को पूरा धोए थे ना, वो पूरा भाजी को अपन इसमें डाल लेके पूरा अच्छा सा नरम हो जाएगा। इस तरह से थोड़ा सा बनता है ये। इसी स्टेज तक पूरा भाजी अपने को पक गए बाद इसको भी पूरा ठंडा कर लेके फर्स्ट एक मिक्सी जार को लेके अपन फर्स्ट मूंगफली और तिल को भून पीस लेना है, क्योंकि ये भाजी के साथ डाले तो थोड़ा सा रह जाता है, एकदम नरम पेस्ट नहीं होता है। इसलिए फर्स्ट इसको डाल के टेस्ट के मुताबिक का नमक भी डाल के अपन इसको थोड़ा सा कोर्सली ग्राइंड कर लेना है।
एकदम नरम नहीं जैसा कोर्सली ग्राइंड कर लेके अब अपन इसमें ऐड करते हैं ऑलरेडी अपन भून लिए सो भाजी और लहसुन और मिर्चियाँ है ना, उसको भी पूरा ठंडा हो गया है। ठंडा हो गया बाद इसमें डाल दे के थोड़ा थोड़ा पानी, गर्म पानी डालने से अपने को ज़्यादा दिन चटनी रहती है। अगर ठंडा पानी डाले तो फ्रिज में स्टोर कर लेना है। देखिए इस तरह से थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए इसको अपन पीस लेना है। और उसी कढ़ाई में अपन एक टेबलस्पून ऑयल डाल के उसमें डालते हैं one teaspoon mustard seeds, one teaspoon ज़ीरा और इसमें ऐड करते हैं दस से पंद्रह लहसुन के कलियाँ और हाफ टी स्पून नहीं तो वन टीस्पून मेथी और चार पांच ड्राई रेड चिलीज और हींग। हींग मस्ट है इसमें, हींग डालने से बहुत ही बढ़िया बनता है अपनी चटनी। एक हाफ टी स्पून डाल लीजिए और लहसुन के कलियाँ एक दस डाल लीजिए। लहसुन के कलियाँ और हींग से ये बहुत मज़ेदार बनता है अपना स्पिनच की चटनी, सोर स्पिनच की चटनी। तो देखिए अपना पूरा अच्छा सा बन के तैयार हो गया है। रोटी के साथ अपन खाने में, गरम गरम खाने में घी डाल लेके खाने से बहुत ही मज़ेदार बनता है ये चटनी, स्पेशली फॉर खाना चावल के साथ मज़े का रहता है। तो दूसरा recipe ये है कि भिंडी फ्राई। ये भिंडी फ्राई रेगुलर भिंडी फ्राई नहीं है, इसमें अपन अलग सा एक इंग्रेडिएंट मिलाते हैं। वो मिलाने से एक different taste और एकदम नया सा भिंडी फ्राई खाते सो फीलिंग अपने को आता है। एकदम मज़ेदार, मज़े में तो अल्टीमेट रहता है। आप लोग एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए। तो लीजिए इसका शुरुआत करते हैं। फर्स्ट अपन एक पैन को रख के उसमें अपन फ्राई बोले तो डीप फ्राई नहीं, जस्ट शैलो फ्राई, कम ऑयल से अपन फ्राई करते हैं इसको। दो, सिर्फ एक किलो भिंडी को मैं ली हूँ यहाँ पे दो टेबलस्पून ऑयल एनफ। इसके बाद इसमें डालते हैं one teaspoon one teaspoon mustard seeds, one teaspoon ज़ीरा और थोड़े से थोड़ा सा सौते कर लेना है इसको। मीन्स मस्टर्ड सीड्स अच्छा सा तले जाना है इसमें। तले गए बाद अब अपन इसमें ऐड करते हैं मूंगफली। ये मूंगफली, काजू आप कुछ भी डाल सकते हैं इसमें। मूंगफली, काजू कुछ भी डाल सकते हैं। और दूसरा यह है कि इसमें ऐड करते हैं थोड़े से करी लीव्स। करी लीव्स एक मुट्ठी भर ऐड करके अच्छा सा साते कर लीजिए। मीन्स वो मूंगफली थोड़ा सा टाइम लगता है अपने को तलने के लिए। वो अच्छा सा तले गए बाद अपन इसमें ऐड करते हैं अपनी भिंडी। भिंडी को पूरा एक हाफ़ किलो भिंडी ली हूँ मैं यहाँ पे। हाफ़ किलो भिंडी को अच्छा सा पूरा मिक्स कर लेते हुए हाई फ्लेम में ही रखना है।
लो फ्लेम में रखे तो चिगटा चिगट चिगट आ जाएगा, अपने को फ्राई अच्छा नहीं होता है। एक छोटा सा टिप है, अपन कभी भी भेंडी फ्राई कर रहे तो हाई फ्लेम में रख के ही भेंडी को फ्राई करना है। दूसरा ये है कि भेंडी बहुत जल्दी पकता है, इसलिए कोई भी दिक्कत नहीं रहता है। हाई फ्लेम में रख ले तो आराम से अपना भेंडी पक जाता है। तो हाई फ्लेम में इस तरह से हिलाते हुए, लेकिन बीच-बीच में हिलाते रहना है। हिलाते हुए अपने भिंडी को अच्छा सा फ्राई कर लेना है। ये फ्राई कर लेते समय अपन इसमें थोड़े से ingredients ऐड करते हैं, ज़्यादा नहीं, थोड़े से, लेकिन एकदम टेस्ट में तो अल्टीमेट रहता है। टेस्ट के मुताबिक का नमक मीन्स थोड़ा सा कम ही डाल लीजिए, और दूसरा इंग्रेडिएंट में अपने को नमक रहता है इसलिए थोड़ा सा कम डाल लीजिए। और हाफ टी स्पून हल्दी डाल लीजिए। हल्दी भी डालने बाद एक बार पूरा अच्छा सा मिक्स कर लीजिए। मिक्स कर लिए कि अपन इसमें मेन इंग्रेडिएंट है कि करी पाउडर, करी लीव का पाउडर आप लोग का ऑलरेडी मैं वीडियो बना के रखी हूँ, आपका लिंक चेक कर लीजिए। ये करी पाउडर डाल के अपन भिंडी फ्राई बनाने से एकदम मज़े में तो बहुत मज़ेदार बना, बहुत ही मज़ेदार बना है अपना ये करी पाउडर के साथ। एक बार ट्राई करो आप लोग, एकदम बहुत ही मज़ेदार बनता है। तो पूरा अच्छा सा मिक्स करते हुए अपने भिंडी को फ्राई कर लेना है। इस तरह से पूरा अपना भिंडी फ्राई होके रेडी हो गया है। ये अपन चावल के साथ साइड डिश के जैसा भी रख सकते हैं, और नहीं बोले तो रोटी के साथ अच्छा रहता है, चपाती के साथ अच्छा रहता है, और गेहूँ जवारी की रोटी के साथ भी बहुत मज़ेदार बनता है। तो आप लोग ये दो recipes भी आप लोग को अच्छा सा पसंद आया बोल के समझ रही हूँ। अगर आप लोग को ये recipes पसंद आए तो लाइक करो, फ्रेंड्स को रिलेटिव्स को शेयर करो, और अच्छे अच्छे नए unique tasty healthy quick recipes के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए। Thanks for watching. अगले वीडियो से फिर भी मिलते हैं।